एपिसोड की स्टार्टिंग हम देखते हैं कि लिन हुआंग को ढूंढ रहा होता है और वो कहता है, आखिर वो कहाँ चले गया? मुझे तो मिल ही नहीं रहा। कोई बात नहीं, उसे छोड़ो, हम लोग आगे बढ़ते हैं। शायद हम लोग आगे मिल सकते हैं। और ये कहते दोनों ही आगे बढ़ने लगते हैं। उनके रास्ते में कई सारे कांटे आते हैं, यानी कि कई सारे मॉन्स्टर आते हैं, जिनसे वो दोनों एक साथ निपटते हैं। लिन कह रहा होता है, ईस्ट के रास्ते पे हमने कई सारे खतरों और घातों का सामना किया और शुरू से मुझे ऐसा लगा था कि सिचुएशन वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेंज है, लेकिन फाइनली हम लोग लड़ते लड़ते गॉडेस माउंटेन तक पहुँच चुके हैं। और ये कहते हुए बाई से कह रहा होता है, बाई, इस ट्रेन का साइज़ काफ़ी ज़्यादा बड़ा है, जो कि इस माउंटेन को चलने के लिए सूटेबल नहीं है तो इसलिए हम दोनों को यहाँ पे जाना होगा। तो इसलिए तुम अपनी लाइफ पावर का यूज़ करके मुझे ऊपर उठने में मदद करोगे। और ये कहते हुए ट्रेन को फिर से वापस भेज देता है और दोनों ही ऊपर चढ़ने लगते हैं। जहाँ पे हम देखते हैं कि बाई उसे ऊपर खींच रहा होता है तो लिन उससे कहता है, अगर ये स्किल को अपग्रेड करने पर नहीं होता तो मैं ये राउंड को कभी भी पार नहीं कर पाता, ये काफ़ी ज़्यादा हार्ड है। तब इसका जो पैर होता है वो खिसक जाता है और वो नीचे गिरने ही वाला होता है कि तभी बाई उसे पकड़ लेता है और ऊपर की ओर खींचने लगता है। तो लिन कह रहा होता है, अरे इसने तो मुझे डरा ही दिया था। तो बाई उसे लेते हुए कंधे पे बिठा देता है, जो कि देखते ही लिन थोड़ा सा शर्माने लगता है और कहता है, क्या इसने मुझे नीचे खींच लिया? नहीं तो मैं ऐसा मत करो, मुझे पीठ पे लेने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, मैं खुद ये कर सकता हूँ। और ये कहते हुए चैन की सांस लेता है और मनी मन कहता है, एक आदमी होने के नाते मुझे अपनी प्राइड बनाए रखनी होगी, मुझे भी ऐसा कुछ भी नहीं करना। और बाय the way मुझे लिन से ज़्यादा बाई बैडास लगता है, वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगता है, लेकिन क्या करे। तो चलो स्टोरी में आगे बढ़ते हैं। हम देखते हैं कि वहाँ पे रात हो चुकी होती है और दोनों मिलकर अपने रहने के लिए टेंट लगा लिए होते हैं, जहाँ पे लिन कह रहा होता है देर हो चुकी है तो चलो आज रात आराम करते हैं। ये कहते हुए खाना बनाने लगता है और कहता है, अभी कुछ मांस बचा हुआ है, लेकिन उसको पकाने वाला वो फैटी आखिर वो कहाँ चले गया? मुझे तो इसकी बहुत याद आ रही है, फैटी तो मरना मत, मैं तुम्हारे कुकिंग को आजमाना चाहता हूँ। और ये कहते ही वो उसे खाते हुए कह रहा होता है, वाह ये तो बुरा नहीं है, मैं भी अच्छा कुक हूँ। तभी वो देखता है कि भाई वहाँ से जाते हुए एक मॉन्स्टर को पकड़ के लाता है। उसे देखते हुए लिन काफ़ी ज़्यादा खुश होता है और कहता है, क्या ये स्नोबॉल बीस्ट है? मैंने इसके बारे में सुना था, यह हार्मलेस और क्यूट, उसी के साथ साथ ये काफ़ी ज़्यादा रियर भी है और इसकी प्राइस कॉपर इक्विपमेंट के बराबर है। और वो उससे कहता है, तुम तो काफ़ी ज़्यादा दूर से आए होगे, शायद तुम्हें भूख लग गई होगी, इसीलिए मेरे पास कुछ मांस के टुकड़े हैं, मैं तुम्हें वो खिला सकता हूँ। और ये कहते हुए वो उसे खिलाने लगता है और उसे देखते हुए कहता है, ये तो बहुत ही ज़्यादा प्यारी चीज़ है, इसमें कोई भी हैरानी की बात नहीं है कि लड़कियाँ इन्हें क्यों पसंद करती है। और वो उसे कहता है, तुम घबराओ मत, ये हार्मलेस है, जो कि देखते ही वो स्नो बीस्ट उसे खा जाता है। जो कि देखते लिन कहता है, क्या इसने तो सब कुछ खा लिया है, ये तो मेरा खाना था। और लिन उसके पास जाते हुए कहता है, जो कि तुम्हारा पेट भर चुका है तो जल्दी से घर चले जाओ, मेरे पास और खाना नहीं है तो इसलिए मैं तुम्हें और खाना नहीं खिला पाऊँगा। और लुफिंग वहाँ से जाने लगता है। तभी वो जो बीस्ट होता है उसके पैर को पकड़ के खींचने लगता है। लिन उसे देखते हुए कहता है, रुको, ऐसा लगता है कि तुम मुझे कहीं ले जाना चाहते हो। जो कि सुनते हुए वो बीस्ट अपने सर हिलाता है और उन्हें अपने पीछे पीछे लेके जाता है। तो लिन भी उसके पीछे जाते हुए कह रहा होता है, वेल मैं फ्री हूँ तो चलो बाय, जाके देखते हैं आखिर हमें क्या दिखाना चाहता है। वो जो बीस्ट होता है वो एक गुफा में चले जाता है और उस दीवार में टकराने वाला होता है, जो कि देखते लिन उससे कह रहा होता है, ध्यान से, अगर तुम इसे ठोकोगे तो तुम्हें चोट लग जाएगी। अभी वो देखता है कि वो उसके आर पार हो गया होता है, जो कि देखते हुए वो काफ़ी ज़्यादा रन होता है और कहता है, क्या उसमें एंटर कैसे हो गया? कहते वो उसे टच करता है और कहता है, ये तो बर्फ़ की दीवार जैसी दिखती है, लेकिन ये एक इल्यूजन है, इसकी दूसरी तरफ़ कुछ है, लगता है मैं जाके देखना चाहिए। और ये कहते हुए भाई से कह रहा होता है, चलो अंदर चलते हैं और इसे देखते हैं। ये कहते वो उस पर एंटर करता है और कहता है, ये तो काफ़ी ज़्यादा ठंड है।
ऐसा लग रहा है कि मैं ठंडे तालाब में गिर गया हूँ। और तभी सामने से एक रोशनी सी आती है और सामने कुछ अलग ही जगह होता है, जो कि देखते हुए वो कहता है, आखिरकार ये कौन सी जगह है? तभी वो देखता है कि भाई वहाँ पे नहीं आया है और वो कहता है, भाई, आखिर वो कहाँ चले गया? तभी वो बीस्ट उससे कह रहा होता है, उसे ढूंढना बंद करो, सिर्फ़ इंसान इसमें एंटर कर सकते हैं, जिनके बारे में मैं जानता हूँ, और इस जगह में कोई भी मॉन्स्टर एंटर नहीं कर सकते। तो लेन उससे कहता है, क्या तुम बात कर रहे हो? तो बीस्ट कहता है, क्या इसमें क्या बड़ी बात है? तो लेन हैरान होते हुए कह रहा होता है, नहीं, बात सिर्फ़ इतनी है कि तुम्हारी आवाज़ तुम्हारी शक्ल से मेल नहीं खाती। तो वो जो बीस्ट होता है वो कहता है, अगर ऐसी बात है तो ठीक है। और ये कहते ही वो एक बड़े से बीस्ट में ट्रांसफॉर्म हो जाता है और कहता है तो तुम मेरा असली रूप देख सकते हो। क्योंकि देखते लिन काफ़ी ज़्यादा होता है और कहता है, क्या एक आइस जाइंट? वो अपने में कहता है, ये आइस जाइंट एक नेचुरल आइस टाइप मॉन्स्टर है और ये इस तरह के मॉन्स्टर से रिलेट करता है जो कि जन्म से ही काफ़ी ज़्यादा पावरफुल होते हैं और ये एक एडवांस रैंक का स्ट्रॉन्ग मॉन्स्टर है। तो इसीलिए मुझे इसकी एज और इसके साइज़ को देख के ये बताने की ज़रूरत नहीं है कि ये जब भी चाहे मुझे मार सकता है। और लिन काफ़ी ज़्यादा घबरा रहा होता है। तो वो जो बीस्ट होता है वो उसे कहता है, अरे चिंता मत करो, मैं तुम्हें बिल्कुल भी चोट नहीं पहुंचाऊँगा। तो लिन उसे कह रहा होता है, क्या तुम्हें पता है कि मैं क्या सोच रहा हूँ? तो बीस्ट कहता है, यंग मैन, मैं तुम्हें यहाँ इसलिए लेके आया हूँ क्योंकि मैं किसी चीज़ के लिए तुम्हारी मदद मांगना चाहता हूँ। तो लिन कहता है, क्या तुम किसी चीज़ के लिए मेरी मदद मांगना चाहते हो? लेकिन ऐसा क्यों? तो वो जो बीस्ट होता है वो उसे अपने हाथ पे लेता है और कहता है, तो चलो मेरे साथ आओ, मैं सबसे पहले तुम्हें कहानी सुनाऊँगा, तो इसलिए इसे ध्यान से सुनना। ये सुनते लिन थोड़ा सा परेशान होता है और उसे कहता है, हाँ ठीक है, यहाँ तो आ ही गया हूँ, तो मुझे ये भी सुनना पड़ेगा और कर भी क्या सकता हूँ। वो बीच से कहता है, बहुत समय पहले जब मैं छोटा सा बच्चा था तो मेरे पास एक मास्टर था। इस दुनिया में वो सबसे ज़्यादा दयालु थी और उससे मेरी कई सारी अद्भुत यादें जुड़ी थी। तो लिन कहता है, क्या तुम किसी के पेट थे? वो बीच उससे कहता है, हाँ, लेकिन वो कोई ह्यूमन नहीं थी और मुझे इवॉल्व होने के बाद इसका एहसास होना शुरू हुआ। लेकिन वो इंसानों से प्यार करती थी, वो उनके साथ बातचीत करना पसंद करती थी और अक्सर अपनी पहचान को छिपाती थी और इंसानी समाज में शामिल हो जाती थी और खेलती थी। इस तरह अक्सर वो मुझे इस बर्फीले पहाड़ पे छोड़ देती थी। हालाँकि मुझे बहुत ही ज़्यादा अकेलापन महसूस होता है, लेकिन वो खुश थी, इसलिए मैं इसे सहन कर सका। लेकिन बाद में उसे किसी से प्यार हो गया। जिस लड़के से वो प्यार करती थी वो मॉडल था। वो उसके साथ रहने के लिए सब कुछ छोड़ने के लिए तैयार थी। उस दिन के बाद से मैंने उसे एक बार भी नहीं देखा। और फिर एक दिन अचानक वो वापस आई। वो जल्दी मरने वाली थी। जब उस आदमी को पता चला कि वो इंसानी है तो उसने उसे मारने के लिए हंटर्स को इकट्ठा किया और लड़ाई के दौरान वो आदमी घायल हो गया और लगभग मर गया था। जिस आदमी से वो प्यार करती थी उसे बचाने के लिए उसने अपना दिल कुर्बान कर दिया और उस आदमी को ज़िंदा कर दिया, लेकिन उसकी वजह से वो मरने वाली थी और वो अपनी मौत का वेट करती रही। तो लिन कह रहा होता है, कहानी का शुरुआत तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, लेकिन इसका एंड ये बहुत ही ज़्यादा बेकार है। उसके बाद क्या हुआ? तो बीस्ट कहता है, मैंने उसका लास्ट ऑर्डर सुना और उसे बर्फ़ के झील में दफना दिया। लिन कहता है, चूँकि तुम्हारे मास्टर की मौत पहले ही हो चुकी है तो अभी तुम्हें मेरी ज़रूरत क्यों है? तो वो जो बीस्ट होता है वो कहता है, उसने कहा था कि एक दिन कोई फेटेड पर्सन आएगा जो कि इस आइस लेक को पिघलाने में कामयाब होगा और टाइम आने पर वो फिर से रिवाइव हो जाएगी और उस माउंटेन की विटैलिटी को रिगेन करेगी। तो लिन कहता है, तो तुम्हारा मतलब यह है कि मैं वो इंसान हूँ? तो वो बीस्ट कहता है, नहीं, तुमसे पहले तीन फेल हो चुके हैं, अब मैं बस तुम्हें टेस्ट कर रहा हूँ। ये सुनते ही लिन उससे कहते हैं, क्या तुम सिर्फ़ मेरी किस्मत का टेस्ट कर रहे हो? आखिर तुम ये कैसे कर सकते हो?
तुम उन सभी को टेस्ट के लिए यहाँ पे लाते हो जो कि इस माउंटेन से गुजरते हैं। तो बीस्ट कहता है, ये माउंटेन एक स्टेप टेरेन है, हज़ारों सालों से बस एक हज़ार लोग ही पास हुए हैं और मैं बस उन्हें चुनता हूँ जिनका अच्छा दिल होता है और तुम सिर्फ़ चौथे हो जो कि यहाँ पे आया है। तो लिन कहता है, ठीक है, अब तुम मुझसे क्या करवाना चाहते हो? तो वो बीस्ट कहता है, तुम्हें बस अपने खून के छींटे को यहाँ पे टपकाने की ज़रूरत है, चाहे इसमें सक्सेस हो या ना हो, मैं तुम्हें शांति से जाने दूँगा, लेकिन अगर ये फेल रहा तो यहाँ पे जनरेट हुई तुम्हारी मेमोरी मैं इसे मिटा दूँगा। लिन कहता है, क्या ये इतना ज़्यादा सिंपल है? अगर ऐसे है तो मैं इसे आजमाना चाहूँगा। और ये कहते ही वो अपने हाथों को अपने दांत से काटते हुए उस झील में अपने खून के छींटे को फेंकता है और मन मन कहता है, यंग लेडी जिसे धोखा दिया गया था, मुझे आशा है कि मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूँ। और जैसे वो छींटा गिरता है वैसे वो दोनों देखते हैं और काफ़ी ज़्यादा परेशान होते हैं। लेकिन कह रहा होता है, अब आगे क्या होगा? तो वो बीस्ट कहता है, रुको और देखो। और एक घंटे तक वो दोनों ऐसे बैठे हुए होते हैं और कुछ भी नहीं होता। तो लिन कहता है, अभी तक कुछ भी नहीं हुआ, माफ़ करना मुझे मुझे लगता है कि मैं ज़्यादा मदद नहीं कर सका। अभी अचानक वहाँ पे एक दरार आने लगती है, जो कि देखते ही वो बीस्ट कहता है, लगता है ये सक्सेस हो चुका है। और वो जो बर्फ़ होती है वो पिघल गई होती है और एक झील बन जाती है। तो लिन हैरान होते हुए कह रहा होता है, हे भगवान, मेरे खून के बूंद से इतने सारे न्यूट्रिएंट्स, क्या मैं कोई भगवान तो नहीं हूँ? तो दूसरी तरफ़ वो जो बीस्ट होता है वो अपने मास्टर के आने का वेट कर रहा होता है और कहता है, मास्टर, मेरे मास्टर। तभी वहाँ पे एक लेडी अपीयर होती है और वो काफ़ी ज़्यादा ब्यूटीफुल होती है, जो कि देखते ही लिन काफ़ी ज़्यादा ब्लश करने लगता है और कहता है, ये तो बहुत सुंदर है। वो लेडी कह रही होती है, आइस किंग, बहुत टाइम हो गया तुम्हें ना देखे हुए, हर बार मुझे प्रोटेक्ट करने के लिए thank you. तो वो जो बीस्ट होता है वो कहता है, मास्टर आपको प्रोटेक्ट करना ये तो मेरा ड्यूटी है, लेकिन आपको मुझे thank you नहीं कहना चाहिए। वो लेडी लिन से कह रही होती है, मुझे जोलियो कहा जाता है, फिर पर्सन, मैं तुम्हें thank you कहना चाहती हूँ। तो लिन कहता है, तुम्हारा welcome, मेरा नाम लिन हुआंग है। वैसे सॉरी मैं ये पूछना तो नहीं चाहता, लेकिन क्या तुम एक मॉन्स्टर हो? तो बीस्ट कहता है, क्या तुम ये कैसे बोल सकते हो? जियोलियो से कह रही होती है, नहीं मैं एक गॉड रेस से हूँ। लिन कहता है, क्या गॉड रेस? आठ हज़ार साल पहले तीन हज़ार व्हाइट्स ओपन हुए थे, क्या वो तुम्हारी रेस है? जियोलियो से कहती है, वो सेल्फ प्रोक्लेम्ड गॉड रेस सच में कमज़ोर नहीं है, लेकिन उन्हें हमारी गॉड रेस के हिस्से के रूप में गिना नहीं जाता, उन्हें सिर्फ़ गॉड रेस ब्लड का एक छोटा सा हिस्सा दिया जाता है, एक गॉड के सर्वेंट। क्या तुम्हें इसमें यकीन नहीं है? ट्रू गॉड की पावर वो नहीं है जिसे तुम इमेजिन कर सकते हो, मैं तुम्हें इसका गवाह बना दूँगी। और ये कहते ही वो उस पर अपने पावर का यूज़ करती है, जिससे कि लिन को कुछ एहसास होने लगता है और वो कह रहा होता है, क्या ये एहसास? मेरी डैमेज लाइफ साइकिल का व्हील ये पूरी तरीके से फिक्स हो चुका है। जूलियो से कह रही होती है, तुम्हारी लाइफ साइकिल व्हील तुम्हारी प्रॉब्लम थी जो कि मैंने फिक्स कर दिया है। लिन कहता है, सो अमेजिंग, तो क्या ये गॉड रेस का पावर है? जूलियो से कह रही होती है, इतना ही नहीं, मुझे एक दूसरा मौका देने के लिए thank you, मैं तुम्हें एक और गिफ्ट देना चाहती हूँ। उसी के साथ लिन को वाइल्डरनेस स्वॉर्ड स्किल का फुल वर्जन मिल जाता है। ये देखते लिन काफ़ी हैरान होता है और कहता है, क्या ऐसा कैसे हो सकता है, ये तो बहुत ही अच्छा गिफ्ट है। तो जियोलो से कहती है, मिस्टर तुम शायद मॉर्टल हो, लेकिन तुम कोई मामूली इंसान नहीं हो। तो लिन मनी मन कहता है, जैसे कि गॉड रेस से उम्मीद है, उनकी परसेप्शन ये काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती है, यहाँ तक कि वो ब्लैक ही वो भी बाहर नहीं आ रहा। अभी वो बीस्ट लिन को उठा लेता है। जूलियो से कहती है, चलो तुम्हें वापस वहाँ पर भेज देते हैं, हम तुम्हें फ्यूचर में रीपे करेंगे। तो लिन कहता है, मुझे आपसे बहुत कुछ मिल चुका है, अब मुझे और ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए। और वो दोनों लिन को उसी जगह पे छोड़ देते हैं।
जूलियो से कह रही होती है, इसके जाने के बाद हम इस जगह को छोड़ देंगे। तो लिन कहता है, तुम लोग कहाँ जा रहे हो? तो जूलियो कहती है, हम फिर से अपनी दुनिया की ओर लौट रहे हैं। तो लिन कहता है हाँ मैं ये देख सकता हूँ, मुझे लगता है कि फ्यूचर में हम शायद एक दूसरे से कभी नहीं मिलेंगे। तो जूलियो कहती है, ठीक है, बट अपना ध्यान रखना, अगर तुम लंबे टाइम तक इस माउंटेन में रहते हो तो तुम पे कई सारे मॉन्स्टर हमला कर सकते हैं। तो लिन कहता है, क्या ऐसा क्यों? और वो मनी मन कहता है, अगर हम डिजाइन किए गए, अगर हम रिजर्व हंटर एग्जाम के जरिए दिए गए रूट को फॉलो करें तो हम लोग शायद सेफ रहेंगे, लेकिन अभी तक मैं काफी सारे स्कैरी मॉन्स्टर से मिल चुका हूँ। जिलो से कह रही होती है, अंडरग्राउंड के डिजर्ट में एक मॉन्स्टर सुपर मॉन्स्टर में इवॉल्व हो चुका है जो कि माइंड को कंट्रोल करने की एबिलिटी पोजेस करता है, तो इसीलिए ये जो जगह है ये ज्यादा देर तक सेफ नहीं है, तो जितनी जल्दी हो सके यहाँ से चले जाओ। और उसके बाद लिन वापस वहाँ से बाहर आ जाता है और कहता है, बाहर बैरियर से गुजरने के बाद अभी भी ये काफी ज्यादा ठंडा है, लगता है सुबह हो चुकी है। तभी अपने सामने देखता है वहाँ पे भाई खड़ा हुआ होता है, जो कि देखते हुए कहता है, क्या तुम यहाँ पे ऐसे खड़े क्यों हो? मुझे मत बताओ कि तुम पूरी रात यहाँ पे मेरा इंतजार करते रहे, मुझे माफ कर दो। और ये कहते हुए आगे जाने लगता है और कहता है, कुछ सिचुएशन थी लेकिन सब कुछ ठीक हो चुका है और मेरे अंदर काफी ज्यादा एनर्जी है, तो इसलिए अब आराम करने की कोई भी जरूरत नहीं है। और ये कहते ही दोनों ही उस माउंटेन को चढ़ने लगते हैं, जहाँ पे लिन उस माउंटेन को चढ़ते हुए कह रहा होता है, मेरी लाइफ सर्कल व्हील फिक्स होने के बाद मेरी बॉडी पहले से बेहतर महसूस कर रही है और काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग लग रही है। और अब मैं ये जानने के लिए काफी ज्यादा क्यूरियस हूँ कि जब मैं ब्लैक स्टील स्टेज तक पहुंचूंगा तब मैं कितना ज्यादा स्ट्रॉन्ग हूँ। और दोनों फाइनली टॉप पर पहुंच जाते हैं, जहाँ पे लिन कहता है फाइनली हम लोग इसके टॉप में आ चुके हैं। तब यहाँ पे कुछ बतख आते हैं, जो कि देखते दोनों ही हैरान होते हैं और कह रहे होते हैं क्या इस स्नो माउंटेन में आखिर ये बतख कहाँ से आए हैं? जो कि देखते ही लिन बाई से कह रहा होता है, घबराओ मत, शायद ये डरावने लग रहे हो लेकिन ये काफी ज्यादा स्वादिष्ट है, तो चलो हम उसे पकड़ते क्यों नहीं। तभी उसे कुछ अजीब सा महसूस होता है और वो देखता है कि वो जो बतख होता है वो बतख नहीं बल्कि एक मॉन्स्टर होता है और वो सभी उनके पीछे पड़ जाते हैं, जो कि देखते दोनों ही भागने लगते हैं। लिन कह रहा होता है, आखिर ये इतने ज्यादा बड़े क्यों है, भाई जल्दी से भागो। तो भाई लिन को लेते हुए काफी तेजी से भागने लगता है और दूसरी तरफ लिन पीछे उन मॉन्स्टर पर अटैक कर रहा होता है और कहता है, ये तो काफी सारे हैं, हम इससे लड़ नहीं सकते, हमें कोई रास्ता ढूंढना होगा, भाई कोई रास्ता ढूंढो। तभी भाई को एक गुफा मिलती है, जो कि देखते भाई इसमें घुस जाता है और लिन को भी अपने साथ ले जाता है। तो लिन कह रहा होता है, भाई बहुत खूब, लेकिन अभी ये क्या चल रहा है? तभी वो जो बतख मॉन्स्टर होते हैं वो वहाँ से भागने लगते हैं और वहाँ पे एक बड़ा सा बर्ड मॉन्स्टर आता है, जो कि देखते ही लिन कहता है, ब्लैक लीफ स्पैरो ये तो काफी ज्यादा बड़ा है, इसे देख लगता है कि ये जल्दी ग्रीन कॉपर स्टेज में एंटर करने वाला है, लेकिन चलो अब हम लोग बच गए। तभी वो मॉन्स्टर उनके सामने आ जाता है और उनके ऊपर अटैक करने लगता है। लिन ये देख के घबरा जाता है और कहता है, हे भगवान, आखिर ये लोग हमारे पीछा क्यों नहीं छोड़ रहे हैं? जो कि देखते भाई लड़ने के लिए तैयार होता है। तो लिन कहता है, नहीं मत जाओ, तुम्हारे से कोई मुकाबला नहीं है और अगर तुम यहाँ पर जाते हो तो ये एक सुसाइडल होगा। और ये कहते हैं वो उस मॉन्स्टर पे गन फायर करता है, लेकिन वो जो बुलेट होती है वो वापस बैक आ जाती है। लिन ये देख के कहता है, आखिर ये सब क्या है, क्या हम लोग सचमुच मरने वाले हैं? और वो मॉन्स्टर पे अटैक करते जाता है। तो कि देखते लिन कहता है, भाई यहाँ पे रुको, मेरे पास इससे निपटने के तरीके हैं, तो मेरे ऑर्डर का वेट करो। तभी वो मॉन्स्टर उस छोटे से केव में घुसने लगता है। ये देखते लिन कहता है, भाई अभी करो। भाई इस पे हमला करता है, जो कि देखते लिन काफी तेजी से भागते हुए और कह रहा होता है, तो क्या हो गया, तुम्हारी कॉपर स्किन और स्टील बोन्स हो, तुम्हारा कोई ना कोई वीक पॉइंट तो होगा ही, तो इसीलिए मरने के लिए तैयार हो जाओ। और ये कहते हुए वो काफी तेजी से उस पर अटैक करता है, और उसे मार डालता है, जिसे मारने के बाद वो कह रहा होता है, इस बार मैंने जिसे मारा, वो मुझसे कुछ हद तक स्ट्रॉन्ग था, फिर भी अभी तक कोई अपग्रेड कार्ड क्यों नहीं आया? तभी उसे monster card black cliff sparrow fragment मिलता है और वहाँ पे जियाओ आते हुए क्या रहा होता है रिवॉर्ड कार्ड रैंडमली दिया जाएगा। और पहले जब तुम लगातार किल करते थे तो ये बस एक कॉन्फिडेंस था, जिससे कि तुम्हें दो अपग्रेड कार्ड मिल चुके थे। तो लिन कहता है, अगर और भी ज़्यादा अपग्रेड कार्ड मिले तो मैं इजीली बाय और ट्राइन को गॉड रैंक तक पहुँचा सकता हूँ। जियाओ से कह रहा होता है मॉन्स्टर समन समनर के पावर से अफेक्टेड होते हैं। अगर समनर काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर है तो रियलिटी कितनी भी ज़्यादा क्यों ना हो मॉन्स्टर की कॉम्बैट एबिलिटी ये रेस्ट्रिक्टेड हो जाएगी। तो लिन कहता है, ठीक है ठीक है, मैं समझ गया, अब तुम चुप रहो। और लिन उसे देखते हुए कह रहा होता है, इसके लिए इस कार्ड के यूज़ ये नॉर्मल है। जियाओ से कहता है, एक सूटेबल मॉन्स्टर को ढूंढना और इस कार्ड का और फ्रेगमेंट कार्ड को इकट्ठा करके कार्ड को यूज़ करना ये इजी है। लेकिन मैंने कभी नहीं सोचा था कि तुम्हारी किस्मत इतनी ज़्यादा बुरी होगी। लेकिन कहता ठीक है ठीक है, अब यहाँ से दूर चले जाओ। वैसे भी मेरा मूड अच्छा नहीं है और हम पहले काफ़ी टाइम बर्बाद कर चुके हैं। बेहतर ये होगा कि हमें जल्दी करना होगा और पीक तक पहुँचना होगा। और ये कहते दोनों आगे बढ़ने लगते हैं, जहाँ पे लिन कहता है, आखिरकार हम यहाँ पे चढ़ गए, पहले हमें कुछ देर हो गई थी, लेकिन जब तक हम इस माउंटेन के बॉटम में पहुँचेंगे तो ये एग्ज़ाम खत्म हो चुका होगा। अब हम क्या करें? तभी वहाँ पे एक बंदा कह रहा होता है, इसीलिए नो टैलेंट वाले इंसान को शुरू से ही हार मान लेनी चाहिए, जो कि सुनते ही लिन हैरान होता है और मनी मन कहता है, आखिर ये कौन है? यहाँ तक कि भाई और मैंने इस पर्सन को सेंस भी नहीं किया। वो उसे कहता है, आखिर तुम कौन हो? तो वो बंदा कहता है, इतना ज़्यादा हैरान होने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, मैं तुम्हारी तरह एक पार्टिसिपेंट हूँ। तो लिन कहता है, मिलके अच्छा लगा। तो तुम एक समनर हो। तो वो बंदा कह रहा होता है, क्या मेरे ब्लैक लिफ स्पैरो को तुमने मारा? मैंने ऐसे कुछ खाना ढूँढने के लिए बाहर छोड़ा था। तो ये सिर्फ़ इतना था कि तुम बहुत ही ज़्यादा अनलकी थे और आज के दिन तुमने जो किया, मैं इसे याद रखूँगा। ये कहते ही वो अपने बीच को समन करता है। लेकिन उसे देखते हुए कह रहा होता है, क्या तुम लड़ना चाहते हो? मैं तुमसे नहीं डरता। और वो मनी मन कहता है, क्या ये ग्रीन कॉपर रैंक का रेड ब्लड ईगल है? इससे लड़ना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होगा। मेरा उससे कोई भी मुकाबला नहीं है। यहाँ तक कि वो मुझसे कई ज़्यादा पावरफुल है। वो बंदा उससे कह रहा होता है, मैं रिवेंज लूँगा, लेकिन आज नहीं। तुम्हारा वैम्पायर बुरा नहीं है, लेकिन तुम बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर हो और मुझसे फाइट करने के लायक नहीं हो। तो चलो यहाँ से ज़िंदा निकलने के बाद बात करते हैं, जो कि सुनते लिन काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो जाता है और उससे कहता है, क्या ये तुम कह भी कह सकते हो? मुझको नीचा दिखाना बंद करो, मैं तुम्हें फाइट के लिए चैलेंज करता हूँ। तभी उस उड़ते हुए बर्ड को देखता है, जो कि देखते ही वो कहता है, रुको, मुझे उस माउंटेन पर तेज़ी से जाने के लिए कोई तरीका ढूंढना होगा। और ये कहते ही वो बाइक के पंख को बांधते हुए कह रहा होता है, तुम्हारे पंख उड़ नहीं सकते, लेकिन इसका एक यूज़ तो किया जा सकता है। और ये कहते हुए बाइक को एक पतंग की तरह बना देता है और उस पर झूलते हुए आगे बढ़ता है और कहता है, वाकई में ये तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, मैं पहले भी इसे खेलना चाहता था, लेकिन मैंने कभी नहीं सोचा था कि ये दूसरी दुनिया में सच हो जाएगी। और वो उड़ते हुए कह रहा होता है, आखिरकार मुझे पता चल गया कि इंसान आसमान में क्यों उड़ना चाहते हैं, ये तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। इसी के साथ साथ वो कुछ समय बाद seven D one two one area में पहुँच जाता है और वहाँ पे उतरते हुए कह रहा होता है, भाई तुमने काफ़ी ज़्यादा अच्छा काम किया। तो एग्जामिनर you से देखते हुए कह रही होती है, तुमने बहुत ही ज़्यादा बढ़िया किया, मैंने कभी नहीं सोचा था कि तुम फ़र्स्ट आओगे, तो इसीलिए पास होने के लिए कांग्रेचुलेशन, जबकि तुम्हारी एग्ज़ाम खत्म हो चुकी है तो तुम खुद को रिज़र्व हंटर के रूप में रजिस्टर करवा सकते हो। तो लिन उसके बाद सुनते हुए कह रहा होता है, क्या मैं फ़र्स्ट ये कैसे हो सकता है? ये उससे कह रही होती है, तुम मुझसे क्वेश्चन कर रहे हो, तुम एरोगेंट बनने की एक्टिंग कर रहे हो, है ना? तो लिन कहता है, नहीं नहीं, वहाँ पे एक यंग लड़का था, उसका चेहरा ऐसा था जैसे कि मानो लोग उससे पैसे उधार लेते हो, और हाँ उसके पास एक रेड ब्लड ईगल भी था। तो ये कह रही होती है अच्छा वो बाई यान है और उसे गिना नहीं गया। तो लिन कहता है, क्या बाई यान, क्या वो टेस्ट टेकर नहीं था? तो यू कह रही होती है हाँ वो है, लेकिन वो अलग है, वो एक स्पेशल स्लॉट है और उस एग्ज़ाम में भाग लेने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। लेकिन वो इस बार इस एग्ज़ाम में भाग लेने के लिए काफ़ी ज़्यादा ज़ोर दे रहा था और वो डायरेक्टली ब्रॉन्ज हंटर बन गया। तो लिन कहता है, क्या डायरेक्टली एक ब्रॉन्ज हंटर, ये तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। और उसके कुछ समय बाद लिन के अकाउंट में पैंतीस लाख पॉइंट्स क्रेडिट हो चुके होते हैं, जो कि देखते वो काफ़ी ज़्यादा होता है और रोते हुए कह रहा होता है, ये वो लाइफ क्रिस्टल है जो कि मैंने जियो जी से लूटा था, जो कि तीन मिलियन से भी ज़्यादा क्रेडिट पॉइंट है, ये काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। अब मैं एक अमीर की तरह अपनी ज़िंदगी बिता पाऊँगा। और तभी उसे यू की बात याद आती है, जहाँ पे वो उससे कह रही होती है, एग्ज़ाम खत्म होने के बाद हंटर्स रजिस्टरिंग करना स्टार्ट कर देंगे, तो इसीलिए तुम्हें यहाँ पे कुछ दिनों के लिए रहने की ज़रूरत है। तो लिन कहता है, इस टाइम पीरियड को यूज़ करते हुए मुझे कुछ सप्लाई खरीद लेना चाहिए, शायद मुझे वाइल्ड एरिया में ढूंढना चाहिए। और ये कहते ही वो वेपन स्टोर में चला जाता है, जहाँ पे वो शॉपकीपर उससे कह रहा होता है, यंग मास्टर, तुम जो ग्रे ईगल 17 का ब्रस्ट बुलेट खरीदना चाहते हो वो हमारे स्टोर में नहीं है, वो काफ़ी ज़्यादा महँगी है और इससे मुझे सिर्फ़ परेशानी हो सकती है। तुम्हें सिटी वेस्ट के झांग के पास जाना चाहिए और अगर तुम्हें उसके पास नहीं मिला तो पूरी सिटी में कहीं नहीं मिलेगा। ये कहते लिन उस शॉप को ढूँढने लगता है और कहता है, seven D one two one area ये काफ़ी ज़्यादा बड़ा है, लेकिन यहाँ पे रेयर इक्विपमेंट सेल नहीं की जाती। इसे देख के ऐसा लगता है कि क्या मैं सचमुच उस झांग बंदे को ढूंढ पाऊँगा या फिर नहीं। और बहुत कोशिश करने के बाद उसे वो स्टोर मिल जाती है। वो कह रहा होता है, मैंने बहुत समय बर्बाद करने के बाद किसी तरह से ये स्टोर ढूंढ लिया। और ये कहते उस झांग के पास जाता है और कहता है, बॉस मैं यहाँ पे कुछ खरीदने के लिए आया हूँ। तो झांग उससे कहता है, जो भी है उठा लो, ले लो, जाओ, कीमत भी चुका देना और दफ़ा हो जाओ यहाँ से। और वो काफ़ी ज़्यादा रूड होते हैं। लेन मनी मन कह रहा होता है, ब्लैक स्टील रैंक से लेकर गोल्ड रैंक के इक्विपमेंट और वेपन ये काफ़ी ज़्यादा कीमती है, लेकिन ये सब लिमिटेड वर्जन के हैं, ये झांग बंदा ये नॉर्मल नहीं है। और वो कह रहा होता है, बॉस मुझे ग्रे ईगल 17 और कुछ ब्रस्ट बुलेट चाहिए, क्या तुम्हारे पास वो है? जो कि सुनते ही वो बूढ़ा आदमी कहता है, हाँ बताओ तुम्हें कितने चाहिए। लेकिन उससे कह रहा होता है, ज़्यादा नहीं बस तीन हज़ार गोलियाँ जो कि ग्रे ईगल 17 के लिए यूज़ की जाती है और तीन सौ ब्रस्ट वाली। जो कि सुनते ही झांग कहता है, ऐसा लगता है कि तुम जैसे एक अमीर यंग मास्टर हो, इतनी सारी गोलियाँ, क्या तुम कोई सिविल वार करने जा रहे हो? और ये कहते हैं वो उन गोलियों को लाता है और उससे कहता है, one lakh sixty five thousand हुए हैं और एक बार में पेमेंट करो, बाद में या फिर आधा, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। तो लिन कह रहा होता ठीक है, लेकिन क्या तुम्हारे पास ये और भी ज़्यादा है, क्योंकि मुझे फिर से इसे रीसप्लाई करने के लिए आना है। तो झांग कहता है, मेरे पास इतना ही है और अगर तुम्हें उन्हें अफोर्ड करना है तो मैं तुम्हारे लिए रेयर आइटम ला सकता हूँ जो कि तुम चाहते हो। तो लिन उसे लेने लगता है, तभी बाहर से कोई आवाज़ आती है, जो कि देखते ही लिन कहता है, आखिर ये कैसी आवाज़ है? तो झांग कह रहा होता है, ये हंटर एसोसिएशन के ज़रिए निकाला गया वार्निंग अलार्म है, लगता है कुछ बड़ा हुआ होगा। जो कि सुनते लिन वहाँ से बाहर चला जाता है, जहाँ पे काफ़ी ज़्यादा भीड़ होती है। वहाँ पे काफ़ी सारे लोग कह रहे होते हैं, नहीं ये रिज़र्व हंटर टेस्ट ये खत्म नहीं हो चुका है। इस तरह की सिचुएशन में हर किसी को अपना रोल निभाना होगा। गोल्डन डिजर्ट में अभी भी अवेकन मॉन्स्टर है और वहाँ पे पहले ही मॉन्स्टर आउटब्रेक बन चुके हैं, कई सारे पार्टिसिपेंट वहाँ पे फंसे हुए हैं और हमारे पास लिमिटेड मैन पावर है। हम सभी रिक्वेस्ट सिग्नल एरिया में जाके मदद नहीं कर सकते, इसलिए हम ये चाहते हैं कि तुम लोग वेट करो, ये मामला खत्म होने का इंतज़ार करो। तो लिन मनी मन कहता है, जियोलो ने पहले कहा था कि वहाँ पे एक क्रेजी स्ट्रॉन्ग मॉन्स्टर है, जैसे कि उम्मीद थी आखिर में कुछ ऐसे ही हुआ। तो वहाँ के एक बंदा चिल्लाते हुए कह रहा होता है, क्या हम नहीं जा सकते? इसका मतलब क्या है? क्या हम सिर्फ़ यही रहे और कुछ ना करें? ऐसा कैसे हो सकता है? तो ये उन लोगों से कह रही होती है, ये मॉन्स्टर बेजर्क होते जा रहा है, ज़मीन हो या हवा, सब जगह खतरा है और हम तुम लोगों को बाहर ना जाने देने से बचा रहे हैं। तुम लोग उस मॉन्स्टर के खाने की तरह हो और वो तुम्हें कच्चा चबा जाएगा। और अगर तुम अभी जाना ही चाहते हो तो ये आसान है कि मैं तुम्हें अभी मार दूँ, परेशानी बच जाएगी। तो बताओ कौन पहले मरना चाहता है? जो कि देखते सभी लोग शांत हो जाते हैं। लिन मन मन कह रहा होता है, अगर तुम लोग जानते हो तो परेशानी क्यों कर रहे हो? तभी यू सभी लोगों से कह रही होती है, चिंता मत करो, हंटर एसोसिएशन ने उन मॉन्स्टर को खत्म करने के लिए पहले ही सुपर विंग भेज दिया है। इस बार लॉर्ड के मारे जाने के बाद मॉन्स्टर का ग्रुप ये तीतर भीतर हो गया और आज का रात खत्म होने पर ये मुसीबत भी टल जाएगी। तभी वहाँ पे बाई आने आते हुए कह रहा होता है, अगर ये इतना ही सिंपल है तो ये काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। जो कि देखते लिन मनी मन कहता है, क्या ये वही बच्चा है? बायन कह रहा होता है, लेकिन वो सुपर विंग वो फेल हो रहे हैं, तो क्या नए सुपर विंग क्या इसके लिए काफ़ी नहीं है? वो जो एरिया है वो तबाह होते जा रहा है और मैं यहाँ नहीं रहूँगा जो कि इन पागलों की तरह मर जाए। तो यू कह रही होती है, ऐसा कुछ भी नहीं है, तुम लोग लापरवाही से इधर उधर मत घूमो, कल ये क्राइसिस खत्म हो जाएगा और हम इमरजेंसी प्लान एक्टिवेट करेंगे और रजिस्टर को उसी समय शुरू कर देंगे। तो लिन मनी मन कहता है, भले ही वो लोगों को परेशान करता है लेकिन उसने ठीक कहा। और ये कहते वो यू के पास जाता है और उससे कहता है, सीनियर रुको, मैंने सुना है कि पार्टिसिपेंट फंस गए हैं, क्या आपको वो फैटी याद है जो कि मेरे साथ था? तो यू कह रही होती है, इससे पहले कि तुम लास्ट पॉइंट तक पहुँचे उसने उससे पहले ही सेफ़ सिग्नल को शूट किया और बाहर निकल गया। तो लिन कहता है, क्या वो हरामी, मैं खाली में इसके बारे में चिंता कर रहा था। तो यू वहाँ से जाते हुए कह रही होती है, जल्दी करो और घर वापस लौट जाओ, लापरवाही ना करो। फिर रात होती है, हम देखते हैं एक जगह धमाका होता है और लिन खिड़की पे बैठते हुए कह रहा होता है, super wing hunter versus super monster. ये सीन काफ़ी ज़्यादा ग्रैंड है, हर किसी को ज़िंदा रहने के लिए उन सुपर विंग पर डिपेंड रहना पड़ता है जो कि अकेले आया था। क्या ये सब कुछ ठीक होगा या नहीं? उसी के साथ हमें अगले दिन के सुबह का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे बारिश हो रही होती है। तभी लिन की आँख खुलती है और वो देखता है कि सामने एक ब्लास्ट होता है, जो कि देखते हुए कहता है, क्या क्या ये अलार्म तो नहीं? और सभी लोग वहाँ पे भागने लगते हैं और कहते हैं, चलो जल्दी उठो और लॉर्ड ये को ढूंढो। ये देखते लिन एक बंदे से कह रहा होता है, आखिर क्या हुआ? तो वो बंदा कह रहा होता है, ये बहुत ही ज़्यादा बड़ी बात है, तो जल्दी से साइनागॉज में इकट्ठा हो जाओ, वो सुपर विंग हंटर वो मर चुका है। तो लिन काफ़ी ज़्यादा हैरान होता है। एंड इसी के साथ साथ ये जो एपिसोड है वो यहाँ पर खत्म होता है। और thank you guys, पिछले एपिसोड में आप लोगों ने काफ़ी अच्छा सपोर्ट दिखाया, ऐसे सपोर्ट दिखाते रहो ताकि मुझे वीडियो बनाने का और भी ज़्यादा मन करे। ऐसे सपोर्ट दिखाते रहो गाइस ताकि हम लोग जल्दी से फिफ्टी के तक पहुँच पाए और वैसे क्यों नहीं वीडियो जल्दी आ जाएगी। और हाँ, तुम लोग मेरे सेकंड चैनल का नाम सोच सकते हो, उसमें मैं एनिमे या फिर गेमिंग करने वाला हूँ, तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। और अगर मुझे कोई नाम पसंद आया तो मैं इसको शॉर्ट आउट भी दूँगा। तो इसीलिए मिलते हैं अगले वीडियो।